हाँ, तो मतलब आज का दिन इंटरनेशनल yoga day है और योगा करने से मतलब अपना भी शरीर मजबूत होता है, सुदृढ़ होता है। और हम अगर करते रहेंगे योगा, अगर हम हमेशा करते रहेंगे योगा तो हमारा शरीर बहुत ही अच्छा होगा। तो शरीर को अच्छा बनाने के लिए, मन को शांति के लिए मेडिटेशन की, विपश्यना की बहुत बड़ी आवश्यकता होती है, योगा की बहुत बड़ी आवश्यकता होती है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मतलब प्रधानमंत्री बनने के बाद दो हज़ार चौदह में yoga day मनाने का तय किया और पूरे भारत देश में आज का जो दिन है ये yoga day के माध्यम से मतलब मनाया जाता है। गांव-गांव में, शहर शहर में, बस्ती बस्ती में लोग इसी तरह का योगा करते हैं। तो अगर अपना शरीर रोगमुक्त करना है तो योगा बहुत बड़ा जरूरी है और अपनी जिंदगी और भी ज्यादा बढ़ाने के लिए उसका बहुत अच्छा उपयोग हो सकता है। इसीलिए मैं सभी देशवासियों को नम्र निवेदन करना चाहता हूं कि रोज आप एक घंटा दो घंटा योगा करने की आवश्यकता है ताकि अपना आयु बढ़ सके और अपने शरीर में जो रोग होते हैं उस रोग मुक्त शरीर बनाने के लिए योगा की बहुत बड़ी आवश्यकता होती है।
सबके लिए अत्यंत खुशी की बात है कि दसवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पूरे उत्तर मुंबई में बहुत ही उत्तम तरीके से मनाया गया है। पूरे क्षेत्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस प्रकार से पूरे विश्व को योग की तरफ प्रोत्साहित किया, उत्साहित किया, उसका प्रभाव आज पूरे देश में भी देखने को मिलता है, मुंबई में भी और विशेषकर उत्तर मुंबई में इतनी भारी बारिश सुबह थी, उसके बावजूद हजारों की संख्या में अन्य अन्य स्थानों पे लोग निकले, योग का क्रिया की और पुनः एक बार एक बड़ा संदेश विश्व को भेजा, योग स्वयं के लिए भी, योग समाज के लिए भी। मैं बधाई देना चाहूंगा उत्तर मुंबई के सभी रहवासियों को जिन्होंने इतने उत्साह के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का संदेश देशवासियों तक पहुंचाने का काम किया। हम सब नित्य अपने क्रिया में योग को अपनाएं, वो हमें स्वस्थ भी रखेगा, फिट भी रखेगा।